हेलो दोस्तों दोस्तों आज एक मार्च को आप लोगों का भौतिक विज्ञान का आज का पेपर था, जिसमें मैं आप लोगों को कोड नंबर तीन सौ छियालीस बी वी का मैं आप लोगों को पेपर यहाँ पर दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर आप लोगों को इसका जो सॉल्यूशन है वो भी बताऊँगा, किस क्वेश्चन का आंसर कौन सा है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखना। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले प्रश्न देखेंगे खंड अ का। तो इसमें सबसे पहला जो प्रश्न दे रखा है, प्रश्न नंबर एक एक का इसमें का प्रश्न है, वैद्युत फ्लक्स का मात्रक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर एक दे रखा है newton metre square coulomb. Option number दो दे रखा है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम, और तीसरा ऑप्शन दे रखा है इसमें वोल्ट पर मीटर, और चौथा ऑप्शन दे रखा है न्यूटन मीटर पर कूलाम स्क्वायर। तो इसमें ऑप्शन नंबर दो आपका सही है, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम। इसके बाद में अगला प्रश्न देखते हैं, चल कुंडली धारा मापी की सुग्राहिता में वृद्धि की जा सकती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर एक दे रखा है कुंडली का क्षेत्रफल घटाकर, ऑप्शन नंबर दो दे रखा है कुंडली में फेरों की संख्या घटाकर, और इसमें ऑप्शन नंबर तीन दे रखा है कुंडली का क्षेत्रफल बढ़ाकर। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो आपका तीन है ये आपका बिल्कुल सही है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर जो तीन है वो सही है। तो इसमें जो ऑप्शन जो आपका सही था वो कुंडली का क्षेत्रफल बढ़ाकर। चलिए इसके बाद में हम अगला प्रश्न देखते हैं। एक आदर्श पीएन संधि के अग्रदिशिक वाइस एवं पश्चदिशिक वाइस की दिशा में प्रतिरोध क्रमशः होंगे। तो दोस्तों इसका आंसर है चौथा, शून्य एवं अनंत। तो इसका आंसर हो जाता है शून्य एवं अनंत। इसके बाद में अगला प्रश्न है प्रश्न घ, प्रश्न घ इसमें है द्रव तरंगों के संबंध में सत्य कथन है। तो इसमें ऑप्शन दे रखा है ये विद्युत चुम्बकीय तरंगें हैं, ऑप्शन नंबर दो है ये यांत्रिक तरंगें हैं, ऑप्शन नंबर तीन है इन तरंगों का तरंग दैर्ध्य कण के आवेश पर निर्भर नहीं करता है, चौथा ऑप्शन जो दे रखा है द्रव्य तरंगों का वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है। तो इसमें जो आपका ऑप्शन नंबर जो तीन है ये सही है, इन तरंगों का तरंग दैर्ध्य कण के आवेश पर निर्भर नहीं करता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर जो तीन है ये सही है। इसके बाद हम अगला प्रश्न देखते हैं। तो इसके बाद हम अगला प्रश्न देखते हैं, हाइड्रोजन परमाणु की द्वितीय कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग है। ऑप्शन नंबर एक दे रखा है एक दशमलव जीरो पाँच इंटू दस की पावर माइनस का चौंतीस जूल सेकेंड। दूसरा ऑप्शन दे रखा है एक दशमलव जीरो पाँच गुणा दस की पावर माइनस का छत्तीस जूल सेकेंड। तीसरा ऑप्शन दे रखा है दो दशमलव एक गुणा दस की पावर माइनस का चौंतीस जूल सेकेंड। चौथा जो ऑप्शन दे रखा है वो है दो दशमलव एक गुणा दस की पावर माइनस का इकतीस जूल सेकेंड। तो इसमें जो आपका तीसरा जो ऑप्शन है दो दशमलव एक गुणा दस की पावर माइनस का चौंतीस, ये आपका ऑप्शन सही है। इसके बाद में अगला जो प्रश्न है इसे देखते हैं हम। अगले प्रश्न में कहा गया है वायु में रखे किसी पतले उत्तल लेंस की फोकस दूरी दस सेमी है। लेंस के प्रथम फोकस से एक वस्तु को पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है। द्वितीय फोकस से प्रतिबिंब की दूरी होगी। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं बीस सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर दो दे रखा है पंद्रह सेंटीमीटर और ऑप्शन नंबर तीन दे रखा है तीस सेंटीमीटर और इसमें ऑप्शन नंबर चौथा दे रखा है पच्चीस सेंटीमीटर। तो इसमें आपका जो तीसरा जो ऑप्शन है तीस सेंटीमीटर, ये आपका सही आंसर है। तो चलिए ये तो हमारे थे खंड अ के प्रश्न, ठीक है। खंड अ के हमारे प्रश्न थे जिसमें हमने देखे थे जो ऑब्जेक्टिव जो प्रश्न थे उनको देखा था, ठीक है। इसके बाद में हम आगे के प्रश्नों को देखते हैं। खंड बा देखते हैं। खंड बा का जो दूसरा जो प्रश्न है प्रश्न क, इसको देखते हैं। इसमें पहला प्रश्न है एनओआर द्वार का प्रतीक चिन्ह बनाइए और इसके निर्गत के लिए सत्यता सारणी बनाइए। तो आप लोगों को पता होगा कि जो नोर जो गेट होता है उसकी संरचना कुछ इस तरह से होती है। यहाँ पे चलिए इस द्वारा दिखाते हैं, इस तरह से होती है इसकी संरचना और यहाँ पे कुछ इस तरह से, यहाँ पे ए, यहाँ पे बी, तो इस तरह से इसकी संरचना होती है। आप लोगों ने पढ़ा होगा और उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने सही आंसर भी किया होगा, ठीक है। तो ये होता है आपका एन ओ आर की संरचना। इसके बाद में अगला जो प्रश्न है वो है फोटोन के, अगला जो प्रश्न है वो है फोटोन के संवेग का सूत्र लिखिए। तो आप लोगों को अगर पता होगा फोटोन का संवेग का सूत्र जो होता है वो होता है P बराबर एच अपॉन लेमडा, ठीक है। तो इसके बाद हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है ग, नाभिकीय बम एवं नाभिकीय रिएक्टर में होने वाली श्रृंखला अभिक्रियाओं में अंतर लिखिए। इसके बाद में अगला प्रश्न है घ, किसी समतल विद्युत चुम्बकीय तरंग के विद्युत क्षेत्र का समीकरण दे रखा है और इसमें पूछा है तरंग के चुंबकीय क्षेत्र का समीकरण लिखिए, ठीक है। इसके बाद में अगला जो प्रश्न है इसमें है किसी शुद्ध प्रेरणीय प्रत्यावर्ती परिपथ में वोल्टता एवं धारा में कलांतर लिखिए, ठीक है। इसके बाद में अगला प्रश्न है, तो अगला जो प्रश्न है वो न्यूमेरिकल टाइप में है और इसके आगे के जितने भी आपके न्यूमेरिकल टाइप के जितने भी प्रश्न हैं उन सभी के जो आपका सॉल्यूशन है वो अगली वीडियो में आप लोगों को दे दिया जाएगा। तो ये था भौतिक विज्ञान का पेपर, यानी आज के दिन आपका जो पेपर हुआ था ये आपका पेपर था जिसका कोड है तीन सौ छियालीस bv. और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये पेपर अच्छा लगा होगा। अगर आपने तैयारी की होगी तो, अगर नहीं की होगी तो थोड़ा आपको टफ लग सकता है। पेपर ज़्यादा हार्ड नहीं था, फिर भी सही है। और इस पेपर का सॉल्यूशन आप लोगों को अगली वीडियो में मिल जाएगा। तो यदि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अपने अगली नई वीडियो में।